Friends, welcome to my channel. So friends, finally आपकी जो SSC CHSL की ऑफिशियल नोटिफिकेशन है वो आउट हो चुकी है। ठीक है, तो चलिए देखते हैं कितनी कितनी वैकेंसीज हैं, क्या क्या एग्जाम में पैटर्न में चेंज हुआ है। ठीक है, सो जो लास्ट डेट है, आज ये नोटिफिकेशन आउट हुई है छः दिसंबर को। लास्ट डेट फॉर्म फिल करने की चार जनवरी ट्वेंटी ट्वेंटी थ्री है। ठीक है, और जो last date and time for receipt of online application वो चार जनवरी है एंड ऑफलाइन चलान के लिए चार जनवरी एंड ऑनलाइन फ़ी पेमेंट की लास्ट डेट आपकी पाँच जनवरी है और पेमेंट थ्रू चलान की लास्ट डेट सिक्स जनवरी। ओके, और जो आपका टायर वन का एग्ज़ाम होगा वो फेब्रुअरी और मार्च में होगा और टायर टू का आपका टू बी नोटिफाइड लेटर। चलिए देख लेते हैं, ये यहाँ पे पे स्केल बताया हुआ है, लोअर डिवीज़न क्लर्क का देख सकते हैं आप, एलडीसी का नाइनटीन थाउजेंड नाइन हंड्रेड से sixty three thousand two hundred है। ठीक है, डेटा एंट्री ऑपरेटर की देख सकते हैं आप vacancies, there are approximately forty five hundred vacancies हैं, तो काफ़ी अच्छी वैकेंसीज़ हैं। ठीक है, बाकी एज लिमिट जो आप देख सकते हैं फ्रेंड्स वो इसमें एटीन मिनिमम आपकी होनी चाहिए और ट्वेंटी सेवन मैक्सिमम, मतलब सत्ताईस से ज़्यादा नहीं आप होने चाहिए। यहाँ पे लिखा हुआ है candidate born not before second January nineteen ninety five से पहले का बॉर्न नहीं होना चाहिए। ठीक है, and not later than first January two thousand four. बाकी एस सी एस टी के लिए एज रिलैक्सेशन है यहाँ पे फाइव इयर्स का, ओ बी सी के लिए तीन साल का एंड बाकी आप देख सकते हैं यहाँ पे पंद्रह पंद्रह साल के हैं। पी डब्ल्यू डी जो बी डी एस सी और एस टी के लिए पंद्रह साल का है। फ़ी पेमेंट जो है इसकी फ्रेंड्स हंड्रेड रुपीज़ है। ठीक है, हंड्रेड रुपीज़ इसकी फ़ीस है। Women candidate and candidate belongs to S C S T P W B D ex serviceman eligible for reservation are exempted from payment of fee, मतलब गर्ल्स के लिए फ्री है। ठीक है, बाकी आप ऑनलाइन पेमेंट भीम यूपीआई से कर सकते हैं या फिर नेट बैंकिंग के through, debit card credit card जिससे भी आप कर सकते हैं। ठीक है, सो यहाँ पे सेंटर ऑफ एग्जामिनेशन दिए हुए हैं, आप देख सकते हैं। सेंट्रल रीजन जो है बिहार एंड यूपी वालों के लिए, सो वो भागलपुर, मुजफ्फरपुर, पटना, पूर्णिया, बरेली, मतलब अपने अपने सेंटर के अकॉर्डिंग आप देख सकते हैं, स्टेट के अकॉर्डिंग। ईस्टर्न रीजन वालों का यहाँ पे आएगा, ठीक है। ये तो रहे सेंटर। बाकी यहाँ पे क्या लिखा है, टायर वन और टायर टू कंडक्ट होगा। Marks scored by candidate in computer based examination if conducted in multiple shifts will be normalized by using the formula published by the commission. Notice number one one two thousand eighteen, इसमें आप देख सकते हैं, ठीक है। सो यहाँ पे है इंग्लिश होगा इसमें टायर वन में आपका, जनरल इंटेलिजेंस के क्वेश्चन पूछे जाएंगे, क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड होगा, बेसिक अर्थमेटिक स्किल्स के आएंगे, इसमें पच्चीस क्वेश्चन होंगे और maximum marks out of fifty, ठीक है। सो मतलब टू हंड्रेड मार्क्स का होगा है ना, और पच्चीस पच्चीस क्वेश्चन होंगे हर चार सेक्शन में। जनरल अवेयरनेस के भी ट्वेंटी फाइव क्वेश्चन। टाइम आपको सिक्सटी मिनट्स का दिया जाएगा, ठीक है। Tier one will consist of objective type multiple choice question and there will be negative marking होगी, पॉइंट फिफ्टी डिडक्ट होगा, okay, for each wrong answer. और जो टायर टू है उसमें जो two hours and fifteen minutes का होगा, इसमें section one module one mathematical abilities, module two में रीजनिंग एंड जनरल इंटेलिजेंस के तीस तीस क्वेश्चन पूछे जाएंगे, टोटल सिक्सटी और मैक्सिमम मार्क्स ये वन एट्टी का होगा, मतलब एक क्वेश्चन तीन मार्क्स का होगा, मतलब sixteen to three one eighty marks का मैक्सिमम है और वन आवर का आपका ईच सेक्शन होगा। एंड ये सेक्शन टू मॉड्यूल वन में इसमें आपका इंग्लिश और कॉम्प्रिहेंशन आएगा। मॉड्यूल टू में जनरल अवेयरनेस, इसमें इंग्लिश के आपके चालीस क्वेश्चन होंगे और जनरल अवेयरनेस के ट्वेंटी, टोटल सिक्सटी क्वेश्चन और ये वन एट्टी मार्क्स का होगा। सेक्शन थ्री मॉड्यूल वन जो कंप्यूटर नॉलेज मॉड्यूल है उसमें पंद्रह क्वेश्चन पूछे जाएंगे और वो मैक्सिमम मार्क्स फोर्टी फाइव का है। सेक्शन टू जो सेक्शन थ्री है एंड स्किल टेस्ट और टाइपिंग टेस्ट मॉड्यूल है उसमें आपको पंद्रह मिनट दिए जाएंगे, बीस minutes for the candidate eligible for scribe and ten minutes दिए जाएंगे जो लोअर एल डिवीजन क्लर्क हैं एंड जे एस सी के लिए हैं, ठीक है।
बाकी सिलेबस आप देख सकते हैं, इंग्लिश में spot the error, filling the blanks, synonym antonyms, spelling, detecting misspelled words, idiom and phrases, one word substitution, improvement of sentences, active passive voice, direct indirect narration, shuffling of sentences, shuffling of sentences in passage, cloze passage and comprehension. General intelligence में आएगा आपका वर्बल और नॉन वर्बल टाइप, मतलब जो रीजनिंग की होती है ना उसी टाइप के आएंगे इसमें। सिंबॉलिक और number analogy, trends, fig figural analogy, space orientation, Venn diagram, symbolic and number classification. और क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड में आप देख सकते हैं नंबर सिस्टम होगा, फंडामेंटल अरिथमेटिक ऑपरेशंस में percentage, ratio, partnership, profit and loss, discount, mixture, alligation, ये सब होगा। Time and work, time and distance, algebra के भी होंगे इसमें, school algebra, elementary surds, geometry के होंगे, मेंसुरेशन के होंगे, ट्रिग्नोमेट्री भी होगा और स्टेटिस्टिकल चार्ट। जनरल अवेयरनेस में आपको environment around him, current events से जो रिलेटेड होंगे, बाकी कुछ question history, culture, geography, economic science, general policy and scientific research के भी होंगे, ठीक है। बाकी टायर टू का भी आप लोग देख सकते हैं सिलेबस। तो इसकी नोटिफिकेशन का लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइड करा दूंगी, वहाँ से आप लोग डाउनलोड कर लीजिएगा। मोड ऑफ सिलेक्शन देख लेते हैं। यहाँ पे लिखा है मिनिमम क्वालिफाइंग मार्क्स जो है tier one, section one, section two and module one of section three of tier two are as follows. Unreserved के लिए थर्टी परसेंट, ओ बी सी और ई डब्ल्यू एस के लिए पच्चीस परसेंट और ऑल अदर कैटेगरीज के लिए बीस परसेंट है। Tier two will be mandatory होगा for the candidate to qualify all the sections. जो मेरिट लिस्ट आएगी वो आपकी टायर टू के अकॉर्डिंग ही आएगी, ठीक है। सो ये आप लोग पूरा पढ़ सकते हैं नोटिफिकेशन को, कैसे कैसे फॉर्म फिल करना है पूरा दिया हुआ है यहाँ पे, ठीक है। इसको अच्छे से देख के ऐसे ही फिल करिएगा। कहीं पे भी आपको डाउट आता है तो आप लोग पूछ सकते हैं, लेकिन गलत फॉर्म प्लीज़ अभी मत भरिए, दो चार दिन का वेट कर लीजिए, अच्छे से पढ़िए, क्या करना है, कैसे अप्लाई करना है वो देख लीजिए, ठीक है।
सो ये है आपकी S S C C H S L की वैकेंसीज फोर्टी फाइव हंड्रेड है, काफ़ी अच्छी वैकेंसीज हैं तो जो लोग भी एलिजिबल हैं वो अप्लाई कर सकते हैं एंड डेफिनेटली आपको करना चाहिए। अगर आप S S C C G L की तैयारी कर रहे हैं तो आपको ये पेपर तो काफ़ी ईजी लगेगा और जो ट्वेल्थ पास हैं वो अप्लाई कर सकते हैं। So bye bye take care and please subscribe my channel. Bye bye.